नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं मनी नाइन झटपट। आज हम बात करेंगे Swiggy और Zomato की, जिसकी रेस्टोरेंट के साथ दोस्ती खटाई में पड़ती दिख रही है। करीब आठ अरब डॉलर के ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग मार्केट में Swiggy और Zomato का एकाधिकार अब रेस्टोरेंट्स और फूड आउटलेट्स के लिए सिरदर्द बनने लगा है। Swiggy और Zomato का बढ़ते कमीशन ने खाना बनाने वालों के मन खट्टे कर दिए हैं। कमीशन की मार से परेशान रेस्टोरेंट संचालक अब Swiggy और Zomato से दोस्ती तोड़ने का मन बना बैठे हैं। अगर ये दोस्ती टूटी तो फिर क्या होगा Swiggy और Zomato का? हम और आप कैसे घर बैठे मंगा सकेंगे अपना मनपसंद खाना? कहते हैं एक रास्ता बंद होता है तो दूसरा खुल जाता है। कुछ ऐसा ही आजकल हो रहा है ऑनलाइन फूड ऑर्डरिंग बाजार में। दरअसल पाँच साल पहले Swiggy और Zomato का कमीशन करीब बारह फीसदी था। 2019 तक कमीशन बढ़कर हो गया बीस फीसदी और वर्तमान में एवरेज कमीशन है पच्चीस फीसदी के आसपास। इतना ज़्यादा कमीशन रेस्टोरेंट संचालकों के लिए सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि कच्चे माल की लागत बढ़ने के बावजूद हाईली कॉम्पिटिटिव मार्केट में वे फूड आइटम्स के दाम उतने नहीं बढ़ा पा रहे हैं जितना बढ़ाना उनके लिए ज़रूरी है। कमीशन के चक्कर में ही रेस्टोरेंट्स के डाइन इन और ऑनलाइन रेट में साठ फीसदी तक का अंतर होता है। जेफरीज की हाल ही में आई एक रिपोर्ट के मुताबिक अस्सी फीसदी रेस्टोरेंट डाइन इन की तुलना में एग्रीगेटर प्लेटफॉर्म पर साठ फीसदी तक ज़्यादा कीमत कोट कर रहे हैं। रेस्टोरेंट्स का कहना है कि वो डिफरेंशियल प्राइसिंग मॉडल को इसलिए फॉलो कर रहे हैं क्योंकि इससे एग्रीगेटर के कमीशन का खर्चा निकल आता है। कमीशन के चक्कर में जो रेस्टोरेंट Swiggy और Zomato से दूरी बना रहे हैं, वे नए स्टार्टअप एग्रीगेटर थ्राइव और डॉट पे जैसों का हाथ थाम रहे हैं, जो बहुत कम यानी सिर्फ पाँच से छः फीसदी कमीशन पर ही काम कर रहे हैं। ये स्टार्टअप Swiggy और Zomato के अल्टरनेट बनकर उभर रहे हैं। Swiggy और Zomato के ऊंचे कमीशन से नाखुश रेस्टोरेंट इस नए प्लेटफॉर्म पर अपना ठिकाना बना रहे हैं। इतना ही नहीं, National Restaurant Association of India यानी एन आर ए आई के प्रेसिडेंट कबीर सूरी का भी कहना है कि कमीशन को लेकर लड़ाई हर कोई लड़ रहा है, क्योंकि Swiggy और Zomato का कमीशन एवरेज ऑर्डर वैल्यू पर आधारित है, यानी जितना ज़्यादा ऑर्डर उतना कम कमीशन। इसलिए एन आर आई ए का भी मानना है कि एवरेज कॉस्ट पर ट्रांजैक्शन को और तर्कसंगत बनाने की ज़रूरत है। अब अगर Zomato और Swiggy के प्लेटफॉर्म पर रेस्टोरेंट की लिस्टिंग घटेगी तो इनका बिजनेस कैसे आगे बढ़ेगा? बिजनेस आगे नहीं बढ़ेगा तो Zomato के निवेशकों का क्या होगा? वहीं Swiggy का शेयर बाजार में लिस्ट होने का सपना भी कैसे पूरा होगा, ये आगे भविष्य ही बताएगा।